गाइस सैंपल पेपर को आगे कंटिन्यू करते हैं। हमारे पास नाइनटीन क्वेश्चन है। एबीसी एक ट्रायंगल है, सी पर 90 डिग्री है, ये एबीसी ट्रायंगल है, एसी पर पी पॉइंट है और बीसी पे क्यू पॉइंट है। ये पॉइंट है हमारे पास, पी एसी पर और बीसी पे क्यू पॉइंट है। हमें प्रूफ करना है A Q square plus B P square is equal to P Q square plus A B square. ये मुझे प्रूफ करना है। तो हम यहाँ पे कुछ करेंगे नहीं, सिर्फ हमने पाइथागोरस थ्योरम लगानी है। आप देखो ए क्यू चाहिए आपको, तो आप ए क्यू वाला ट्रायंगल ले लीजिए, पाइथागोरस लगाएंगे, A Q square equal to A C square plus Q C square. ये आपकी इक्वेशन फर्स्ट हो गई। अब आपको क्या चाहिए, पी क्यू, ये पी क्यू चाहिए तो आप पी क्यू पे लगाएंगे, P Q square equal to P C square plus Q C square. ये इक्वेशन टू। तो आप इक्वेशन फर्स्ट से इक्वेशन टू को माइनस कीजिए, ये बनेगा आपका A Q square minus P Q square equal to A C square minus P C square plus Q C और माइनस क्यू सी। तो क्यू सी से क्यू सी कैंसिल, आपके पास आया A Q square minus P Q square equal to A C square minus P C square. अब आप देख रहे हो आपके पास ए क्यू भी आ चुका है, पी क्यू भी आ चुका है, आपको चाहिए ए बी बी पी, ठीक है। पी सी को, ये पी सी है मेरा, इस पी सी को, ये पी सी है, इस पी सी को मैं लिखूंगी बी पी के स्क्वायर में, B P square minus B C square. तो हम लिखेंगे पी सी को, यहाँ पे लिख सकते हैं P C square equal to B P square minus B C square. ये तो पुट कर लेंगे इसकी वैल्यू को। यहाँ पे आप देख रहे हो, आपको ट्रायंगल में दिख रहा है एसी, एसी का ये है, बीसी का ये है, एसी स्क्वायर और बीसी स्क्वायर मिलकर क्या बना रहे हैं, ए बी स्क्वायर। तो आप इसको लिख लो, A B square और ये बी पी स्क्वायर हो गया। ये बी पी को आप इधर लाओ, पी क्यू को उधर लेके चले जाओ, तो ये बनेगा A Q square plus B P square equal to P Q square plus A B square, और यही आपको प्रूफ करना था। Hence proved. Clear. Next question है आपके पास, ए बी सी ट्रायंगल है, सी पे 90 डिग्री है और C D perpendicular on A B, C D जो है ए बी पर परपेंडिकुलर है, यानी कि ये भी हमारा 90 डिग्री बनाता है। हमें प्रूफ करना है C D square equal to B D into A D, ये हमें प्रूफ करना है। आप इसमें भी पाइथागोरस यूज करेंगे। सबसे पहले हम लेंगे ये वाला ट्रायंगल ए सी डी वाला, तो यहाँ पर हमारे पास है C A square equal to C D square plus A D square, first equation हो गई। उसके बाद लो ये वाला ट्रायंगल इधर वाला, तो ये जाएगा B C square equal to C D square plus B D square, ये बना आपका 2। दोनों को ऐड कर लेंगे, इक्वेशन 1 और 2 को ऐड कर लेंगे तो ये बनेगा A C square plus B C square, C D और सी डी मिलकर C D two C D square, और ये हो जाएगा A D square plus B D square. अच्छा, आपको यहाँ पे दिख रहा होगा ए सी स्क्वायर और बी सी स्क्वायर क्या है, क्योंकि ये भी 90 डिग्री है तो पाइथागोरस ए बी स्क्वायर के इक्वल हो जाएगा। तो आप यहाँ पे लिख सकते हो A C square plus B C square कितने का है, ए बी स्क्वायर। ये तो आप इसकी जगह यहाँ पे पुट करोगे A B square equal to two C D square, और यहाँ से आप ए डी को इस साइड लेके आ जाओ माइनस में ए डी स्क्वायर, तो ये बनेगा आपका। अब A B square minus A D square क्या लगाएँगे हम इसमें, A plus B A minus B, A B square minus A D square पे मैंने लगाया A plus B A minus B, और ये बना two C D square plus B D. अब देखो यहाँ पे A B, A B minus A D, ये पूरा ए बी है, यहां से लेकर यहां तक ए बी है, इसमें से ए डी को माइनस कर दिया तो क्या बचा हमारे पास, बी डी, तो इसकी जगह मैं लिखूंगी बी डी।
ये वाला बी डी इस साइड लेके आ गए, यहाँ से बी डी को कॉमन ले लेते हैं, तो ये ना A B plus A D minus B D, A D minus B D, ये है हमारे पास ए बी। यहाँ पे देखो ए डी और ए बी डी है, तो ए बी से अगर बी डी को माइनस कर दूंगी तो क्या बचेगा, A D, A B minus B D equal to A D. तो यहाँ पर हम इसे लिखेंगे, ये है हमारा ए बी और ये है बी डी। ए बी से बी डी माइनस किया तो क्या बचा, ए डी, तो ये बचेगा A D plus A D equal to two C D, B D into A D plus A D two A D equal to two C D square. ये टू से टू कैंसिल हो गया, तो आपके पास प्रूफ आया C D square equal to B D into A D. यही आपको प्रूफ करना था। एक और बार देखो, हमारे पास जो ट्रायंगल है उसमें हम पहले ये वाले ट्रायंगल में पाइथागोरस लगाएंगे, फिर ये वाले ट्रायंगल में पाइथागोरस लगाएंगे। दोनों इक्वेशन को हमने ऐड करा, ऐड करने के बाद हमारे पास मिला A C square plus B C square, उसको हमने लिखा A B square, B D को मैं इस साइड ले, ए डी को मैं इस साइड लेके आई, यहाँ पे लगाया A plus B A minus B, यहाँ से मुझे मिला बी डी, यहाँ से बी डी को इस साइड लेके आए, तो ये आपके पास ये क्वेश्चन आ गए। नेक्स्ट क्वेश्चन है area, find the area of the shaded region. ये आपके पास ये फिगर दे रखी है, इस फिगर में ये शेडेड रीजन है और हमें इसका एरिया निकालना है। ए बी सी डी आपके पास रेक्टेंगल है जिसकी की साइड एट सेंटीमीटर और सिक्स सेंटीमीटर है। तो आपको पता है ये हमारे पास ये है सर्कल, सर्कल का जो इसका जो डायमीटर है वो सर्कल का, सर्कल का जो डायमीटर है वो इसका क्या है, डायगोनल है। तो पहले हम डायगोनल निकाल लेंगे। तो डायगोनल का फॉर्मूला क्या लगाएंगे हम, वही पाइथागोरस फिर से यहाँ पे eight square plus six square equal to A C square. तो ये हो जाएगा A C square equal to eight, six का स्क्वायर कितना होगा थर्टी सिक्स, एट का स्क्वायर होगा सिक्सटी फोर, दोनों को ऐड करा हंड्रेड, तो ए सी आपका आ गया अंडर रूट हंड्रेड यानी कि टेन। तो आपका डायगोनल कितना आ गया टेन, डायगोनल टेन है तो रेडियस कितना हो जाएगा पांच, रेडियस पांच आ गया।
अब आपको दिख रहा है मैं सर्कल का एरिया निकालूँगी, सर्कल के एरिया से इसका रेक्टेंगल का एरिया माइनस करो, आपको शेडेड पोर्शन मिल जाएगा। तो सर्कल का एरिया आपके पास होता है पाई आर स्क्वायर, आप उसको लगाओ। उसके बाद area of shaded region rectangle का एरिया माइनस कर दो सर्कल के एरिया से, आपके पास आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, water in a canal 6 metre wide 1.5 metre deep is flowing with speed of 10 kilometre per hour. एक कैनाल है, इस कैनाल में सपोज करो आपके इस तरह से कोई कैनल है और इस कैनल में पानी बह रहा है, ये पानी बह रहा है, इसकी विड्थ दे रखी है 6 मीटर है और ये डीप जो है यानी कि हाइट जो है इसकी बी इसका 6 मीटर है, हाइट इसकी 1.5 मीटर है और इसमें जो स्पीड है वाटर की वो है one kilometre six ten kilometre per hour, यानी कि एक घंटे में इसमें 10 किलोमीटर तक पानी बहता है, एक घंटे में 10 किलोमीटर तक पानी बह रहा है। तो वो कहता है how much area will be irrigate in 30 minute if 8 centimetre standing water is needed. 30 minute की बात हो रही तो हम इसको भी 30 में निकालेंगे। 1 आवर यानी कि 60 मिनट में कैनल में जो पानी है वो है 10 इंटू किलोमीटर को मीटर में चेंज कर दिया मैंने यहाँ पे, तो 60 मिनट में यहाँ पे इतना पानी है, 10,000 मीटर है। एक मिनट में कितना होगा, 10,000 अपॉन में 60, और 30 मिनट के हम रिस्पेक्ट में निकालेंगे तो 30 मिनट में यहाँ पर है हमारे पास इतना पानी 5000। तो ये जो 5000 निकला 30 मिनट में, ये हमारी लेंथ हो जाएगी, कैनल की लेंथ हो जाएगी। तो हम निकालेंगे इसमें इसका वॉल्यूम, 30 मिनट में इस कैनल का वॉल्यूम कितना था, L into B into H, volume of canal V one ले लेते हैं। तो ये आपके पास आ जाएगा six into sorry five thousand into six into one point five metre cube. ये वॉल्यूम है किसका, कैनल का। 30 मिनट में कैनल में जितना पानी है उतना ही पानी वो फील्ड में ट्रांसफर हो रहा है। तो जितना वॉल्यूम कैनल का है उतना ही वॉल्यूम किसका होगा, फील्ड का होगा। तो फील्ड का वॉल्यूम होगा हमारे पास area into height, area into height. तो ये दोनों वॉल्यूम इक्वल होंगे, V one is equal to V two. तो यहाँ पर हो जाएगा 5000 into six into one point five is equal to area into height. तो हाइट है हमारे पास 8 सेंटीमीटर। 8 सेंटीमीटर को मीटर में चेंज करूँगी तो 1100 से डिवाइड कर देंगे तो आपका एरिया आ जाएगा 5000 into six into one point five into hundred और डिवाइडेड बाय 8।
पॉज करो ना यार, कर। तो ये आपका आ गया इतना area metre square. Next question है आपका मोड का। आपके पास क्लास इंटरवल दिया हुआ है zero to ten, ten to twenty, twenty to thirty और इसी तरह से सिक्सटी टू सेवेंटी। फ्रीक्वेंसी आपके पास है eight, ten, ten, sixteen, twelve, six and seven. आपने सी एफ निकालना है, क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी आपको आती है निकालनी। तो सबसे पहला वाला जो नंबर है हम उसको ऐसे लिखेंगे एट, उसके बाद हम इस तरह से क्रॉस में चलेंगे। Eight plus ten eighteen, eighteen plus ten twenty eight, twenty eight plus sixteen forty four, forty four plus twelve fifty six and then sixty two and next sixty nine. तो आपको दिख रहा है सबसे ज्यादा जो मैक्सिमम मोड क्या होता है, जिसकी फ्रीक्वेंसी सबसे ज्यादा होती है, तो यहाँ पर सबसे ज्यादा फ्रीक्वेंसी वाला कौन सा नंबर है, सिक्सटीन। तो सिक्सटीन का क्लास क्या है, थर्टी टू फोर्टी। तो हमारा मॉडल क्लास, मॉडल क्लास हो गई हमारी थर्टी टू फोर्टी। बस आपने क्या करना है, अब मोड का फॉर्मूला लगा देना है। मोड का फॉर्मूला आपके पास L plus F minus F one upon में two F minus F one minus F two into में एच। एल क्या होता है, जो मॉडल क्लास है, मॉडल क्लास की lower frequency, sorry lower, lower limit, तो ये आपकी मॉडल क्लास की लोअर लिमिट है थर्टी। एफ, एफ क्या होगा आपका फ्रीक्वेंसी एफ, तो ये हमारी मॉडल क्लास है। एल हमारा क्या है, लोअर लिमिट क्लास की। एफ हमारे पास है frequency F one, F one होता है जो हमारी फ्रीक्वेंसी है उससे प्रीवियस फ्रीक्वेंसी, तो हमारा एफ वन हो गया टेन। और एफ टू होता है उसके बाद वाली फ्रीक्वेंसी, तो ये हमारा हो गया ट्वेल्व। हम इनकी वैल्यू को पुट कर देंगे यहाँ पर और उसके बाद हमारे पास आंसर है। एच हमारे पास है जो टेन और फोर्टी है, ये थर्टी और फोर्टी इन दोनों के बीच का डिफरेंस, जो क्लास इंटरवल होता है उसके बीच का जो डिफरेंस होता है वो हमारा एच होता है क्लास इंटरवल का। तो हम यहाँ से ये मोड, मोड का फॉर्मूला लगा लेंगे, thirty plus sixteen minus ten और thirty two minus ten minus twelve, और ये हमारे पास आ गया मल्टीप्लाई करके टेन, तो हमारे पास मोड कितना आ गया थर्टी सिक्स। आपको सिर्फ क्या करना है, मॉडल क्लास ढूंढनी है, मॉडल क्लास फाइंड आउट करनी है, उसके बाद आपको फॉर्मूला पुट कर देना है, बस आपका आंसर आपके पास।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, two water tap together can fill a tank in one is to seven upon eight hours. The tap with longer diameter takes two hours less than the tap with a smaller one to fill the tank. हमारे पास दो टैप है, एक लार्जर टैप है, स्मॉलर टैप है, दोनों मिलकर जो टाइम लेते हैं, दोनों मिलकर जो टाइम लेते हैं वो है आपका one is to seven upon eight hours. दोनों मिलकर इतने घंटे लेंगे, तो एट वन जा eight, eight plus seven, fifteen upon eight hours वो ले रहे हैं मिलकर किसी टैंक को फिल करने में। वो कहता है कि जो लार्जर है, लार्जर टैप वो स्मॉलर टैप से दो घंटे कम लेता है, दो घंटे का टाइम कम लेता है। तो अगर आपने लार्जर टैप एक्स आर ले लिया तो स्मॉलर टैप, लार्जर टैप आपका एक्स आर में फिल करता है, तो लार्जर टैप के स्मॉलर टैप कितने में फिल करेगा, एक्स प्लस टू आर, दो घंटे ज्यादा लेता है वो। लार्जर टैप एक्स आर में, smaller tap x plus two R में। अच्छा, जब भी मैं बोलूं कि ये टोटल इतने घंटे ले रहा है, एक्स घंटे ले रहा है ये फिल करने में, तो एक घंटे में कितना काम किया इसने, one hour, one hour work, एक घंटे में कितना काम करता है, हम बोलेंगे one upon x, one upon x काम करता है। स्मॉलर वाला कितना करेगा, one upon x plus two. तो दोनों ने मिलकर एक घंटे में कितना काम किया, one upon x, one upon x plus two equal to, एक घंटे में कितना, ये टोटल पानी को कितने घंटे में भर रहे हैं, फिफ्टीन अपॉन एट में, तो इसको रेसिप्रोकल कर लेंगे, एक घंटे में कितना करेंगे, एटीन अपॉन फिफ्टीन। यहां से आप इसका एलसीएम ले लो, एक्स प्लस टू और एक्स हमारा एलसीएम आ जाएगा, तो आप इसको भरोगे x plus two plus x equal to eight upon fifteen, x plus x two x plus two, और यहाँ मल्टीप्लाई करोगे तो x square plus two x equal to eight upon fifteen. इसे क्रॉस कर लेंगे, यहाँ से टू कॉमन ले ले, ले ले, ले लीजिए, तो ये हो जाएगा एक्स प्लस वन अपॉन ये टू है, x square plus two x, ये हो जाएगा एट अपॉन फिफ्टीन, एट से कैंसिल आउट हो जाएगा फोर टाइम, और ये यहाँ क्रॉस हो जाएगा, क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेंगे तो ये fifteen x plus fifteen equal to four x square plus eight x. तो ये आपकी क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनेगी। यहाँ से तो ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन है fifteen x plus fifteen equal to four x square plus eight x. यहाँ पे four x square eight x है, फिफ्टीन को इधर लेके जाऊंगी तो माइनस में और ये वाला भी माइनस में, fifteen minus eight seven minus fifteen, four x square minus का, अच्छा ये four x square minus seven x minus fifteen है, fifteen into four, splitting method हम देखेंगे, ये है four x square minus seven x minus fifteen, तो फिफ्टीन इंटू फोर के ऐसे फैक्टर, फिफ्टीन इंटू फोर कितना होता है सिक्सटी, तो सिक्सटी के ऐसे फैक्टर बताने हैं जो माइनस करके सेवन आए। तो सिक्सटी के फैक्टर कौन कौन से होंगे जिसको माइनस करके सेवन आए, तो ये होता है twelve into five, twelve into five sixty होता है, ट्वेल्व माइनस फाइव करूंगी तो सेवन आ जाएगा। जैसे लिखेंगे four x square minus twelve x plus five minus fifteen, यहां से हमने फोर को कॉमन लिया, एक्स को कॉमन लिया तो एक्स माइनस थ्री, यहां से फाइव को कॉमन लिया तो five x minus three equal to zero, और ये बना आपका x minus three four x plus five. X की वैल्यू आई आपकी तीन, यानी लार्जर वाला जो पाइप है वो तीन घंटे में भरता है और बट छोटा वाला जो पाइप है वो पांच घंटे में उसे फिल करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा एपी से। एपी कहता है if the sum of the first four term, sum की बात कर रही हूं मैं, तो एस एन, सम का फॉर्मूला होता है N upon two into two A plus N minus one into D. ये हमारा सम का फॉर्मूला है। सम मतलब हमारे पास जितने भी टर्म है A one plus A two plus A three and dash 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 N terms तक ए एन, इन सब का सम। तो ये सम का formula S N equal to N upon two two A plus N minus one into D. तो कहता है if the sum of first four term, पहले की चार टर्म यानी कि एस फोर, एस फोर का एन की वैल्यू कितनी हो जाएगी फोर अपॉन में टू, और ये टू ए तो हमें पता नहीं है, एन हमारे पास है चार, फोर माइनस वन करूंगी तो ये थ्री डी हो जाएगा। और ये एस फोर है कितना, ये आपका है चालीस, ये गिवन है। एस फोर फोर्टी है तो ये हो जाएगा फोर्टी, ये कैंसिल आउट हुआ टू, और ये हो जाएगा two A plus three D. यहाँ से टू से टू फोर्टी भी कैंसिल हो गया, तो ये बना आपका two A plus three D equal to twenty. Equation first, ये आपकी इक्वेशन फर्स्ट बनी। आगे बोलता है that of first fourteen terms, अब फोर्टीन टर्म्स का यानी कि एस फोर्टीन का जो सम है वो है टू एटी।
यानी कि two eighty equal to fourteen upon में two, two A plus N minus one होता है तो फोर्टीन टर्म्स है, fourteen minus one thirteen D. ऐसे देखो ये सेवन टाइम कैंसिल, सेवन से फोर्टी टाइम कैंसिल, तो आपके पास बना two A plus thirteen D equal to forty. ये आ गई आपकी इक्वेशन टू। तो आप first and second, first equation और सेकेंड इक्वेशन को सॉल्व कर लेंगे। तो फर्स्ट इक्वेशन है हमारे पास two A plus three D twenty, minus कर लेती हूँ, माइनस किया तो ये टू ए कैंसिल हो जाएगा, thirteen minus three ten D और फोर्टी माइनस ट्वेंटी ट्वेंटी, तो डी की वैल्यू कितनी आ गई आपके पास टू, टेन से कैंसिल आउट हो गया टू टाइम्स, तो डी आपके पास टू आ गया। अब जब डी आ गया आपके पास तो आप इसकी वैल्यू को आप फर्स्ट इक्वेशन में रख सकते हो, two A plus three into two equal to twenty, two A twenty minus six that is fourteen, तो आपके पास ए आ जाएगा फोर्टीन अपॉन टू सेवन। ए आपके पास आया सेवन, डी आपके पास आया टू। क्लियर। अब आपको पूछा है find the sum of its N terms. N terms का formula S N, sum of N terms, S N N upon two, two A plus N minus one into D, ये आपके पास है फॉर्मूला। एन टर्म्स का निकालना है तो एन की जगह एन ही रखेंगे, ए की जगह टू सेवन आ गया मेरा तो ये फोर्टीन हो जाएगा, N minus one into D की जगह two, N upon two fourteen plus two N minus two, ये हो जाएगा N upon two, fourteen minus two twelve plus two N, तो टू को कॉमन ले लेती हूँ, टू से टू कैंसिल, तो ये बना आपका six N plus N square, ये है आपका एन टर्म्स का सम। नेक्स्ट क्वेश्चन है sine A minus cos A plus one upon में sine A plus cos A minus one. हमें प्रूफ करना है one upon sec A tan A, क्योंकि प्रूफ मुझे सेक और टेन में करना है तो मैं इस, इसको पूरे को सेक और टेन में चेंज कर लूंगी। तो इसको चेंज करने के लिए हम साइन को इस पूरे डिनोमिनेटर को न्यूमरेटर को डिवाइड कर रही हूं मैं कॉस से, divided by cos. Sine upon cos करूंगी तो ये हो जाएगा टेन, कॉस अपॉन कॉस करेंगे तो वन और प्लस वन अपॉन कॉस होगा तो सेक, ये हो जाएगा सेक ए।
डिनोमिनेटर में भी ये हो जाएगा tan plus one minus sec. आपने अब फॉर्मूला लगाना है sec square minus tan square equal to one. कहां पर? इस वन पे। बाकी को सेम रहने देंगे, सिर्फ न्यूमरेटर में हम ये फॉर्मूला लगाएंगे। तो टेन और सेक को ऐसे ही रखा और माइनस वन की जगह हमने रखा sec square A minus tan square A. नीचे ऐसे ही रहेगा, डिनोमिनेटर में कोई चेंज नहीं करेंगे। न्यूमरेटर में वन की जगह sec square minus tan square रखा, नीचे कुछ चेंजेस नहीं होंगे। तो ऊपर देखो ये बनेगा tan A plus sec A या sec A plus tan A आप इसे बोल सकते हो। ये बना A square minus B square, तो ये बनेगा sec A plus tan A, sec A minus tan A, और आपका डिनोमिनेटर ऐसे का ऐसे ही चल रहा है एज इट इज। यहाँ पे देखो sec A tan A, sec A plus tan A दोनों कॉमन ले लूंगी, तो sec A plus tan A common आ गया आपका। इस पूरे की जगह आपके पास आएगा वन, यहां पर माइनस में सेक ए प्लस में टेन ए। जब माइनस को अंदर मल्टीप्लाई करूंगी तो सेक नेगेटिव हो जाएगा, नेगेटिव वाला पॉजिटिव। और डिनोमिनेटर आप देख रहे हो कैसा है, एग्जैक्ट, ये पूरा कैंसिल आउट। तो ये बना sec A plus tan A. लेकिन आपको लाना है डिनोमिनेटर में sec A minus tan A, तो आपने क्या किया, ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर लेते हैं, sec A minus tan A से ऊपर मल्टीप्लाई और नीचे भी। मैथ्स का रूल है, किसी भी नंबर से या किसी भी वैल्यू से जब आप मल्टीप्लाई करते हो तो डिवाइड भी करना पड़ता है। अकॉर्डिंग टू आंसर मैंने इसको जो मुझे चाहिए मैंने उसी से मल्टीप्लाई डिवाइड कर दिया। ऊपर तो बनेगा मेरा फिर से sec square A minus tan square A, ये होता है वन, और नीचे आ गया मेरा sec A minus tan A. तो मेरा आंसर यहाँ पे आता है sec A minus tan A. ये आपका प्रूव हो चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है height and distance, application of trigonometry से। कहता है कि a man is in a boat rowing away from a light house. ये एक लाइट हाउस है, इस लाइट हाउस, लाइट हाउस से वो यहां पर सिक्सटी का एंगल बनाता था, अब वो इधर से दूर जा रहा है, इधर की साइड जा रहा है, ये लाइट हाउस से दूर जा रहा है, और अब उसका एंगल जो है वो थर्टी डिग्री बन रहा है, ये जो है थर्टी डिग्री बन रहा है। यहां से यहां तक जाने में उसने लिए दो मिनट, दो मिनट।
और ये हाइट ले लो आप, हंड्रेड मीटर का हाइट है, light house of hundred metre. तो कहता है इसकी स्पीड बताओ, इसकी स्पीड कितनी है। तो आप पहले ले लेंगे यहाँ पे सिक्सटी डिग्री में आप फॉर्मूला लगाएँगे tan sixty equal to hundred upon में बी सी, ये लगाया आपने तो बी सी की वैल्यू आ जाएगी। टेन सिक्सटी आपका होता है रूट थ्री, तो बी सी आपका हो जाएगा हंड्रेड अपॉन रूट थ्री। अब आप लगाओगे टेन थर्टी तो ये जाएगा हंड्रेड अपॉन बी डी, तो टेन थर्टी होता है one upon root three, hundred upon B D, तो बी डी की वैल्यू आपके पास आ गई हंड्रेड रूट थ्री। अगर आप बी डी की वैल्यू निकालूँगी तो बी डी में क्या हो जाएगा, बी डी होता है हमारा डी सी प्लस बी सी, तो hundred root three B C की वैल्यू मैं रख दूँगी, पुट करूँगी यहाँ से इक्वेशन फर्स्ट से, बी सी की वैल्यू पुट कर लीजिए हंड्रेड अपॉन में रूट थ्री, ये हो जाएगा हंड्रेड रूट थ्री। यहीं पे आगे देखो हंड्रेड को इधर लेके जाओ तो डी सी की वैल्यू आपके पास आ गई hundred root three minus hundred root three. Hundred को आप कॉमन ले लीजिए, एलसीएम लूँगी तो root three into root three three minus one upon में रूट थ्री, तो ये बना hundred into three minus one two upon में रूट थ्री, ये आ गया आपकी डी सी या सी डी। तो सी डी आपका आया टू हंड्रेड अपॉन में रूट थ्री। इसको आपको ये जो वैल्यू है यहाँ से यहाँ तक की सी डी, इसको पार करने में आपको लगे दो मिनट, इसको पार करने में आपको दो मिनट लगे, तो आपकी स्पीड कितनी हो जाएगी, distance upon time, speed is equal to distance upon time. Distance आपका two hundred upon root three, time है आपका दो मिनट, तो आपने दो मिनट, तो यहाँ पे आ गया हंड्रेड अपॉन में रूट थ्री, ये आपका स्पीड आ गई, स्पीड पर मिनट। नेक्स्ट क्वेश्चन भी हमारा इसी से है, हाइट एंड डिस्टेंस से। Two pole of equal height, दो पोल है इक्वल हाइट के हैं, सेंटर से इनके बीच की जो डिस्टेंस है वो एटी है, एटी मीटर। यहाँ किसी पॉइंट से इनका जो एलिवेशन है, एंगल ऑफ एलिवेशन, एक का सिक्सटी डिग्री है और एक का थर्टी डिग्री है, इनकी हाइट है एच।
अगर मैं इसको x ले लेती हूँ तो ये बनेगा मेरा 80 माइनस एक्स। आपने कुछ नहीं करना होता हाइट एंड डिस्टेंस में, आपने बस टेन थीटा लगाओ, जो आपको वैल्यू दे रखी है आप वही एंगल लगा लेंगे। तो मैं यहाँ पे टेन थीटा लगाती हूँ एंड सिक्सटी लगाऊंगी, ये हो जाएगा एच अपॉन एक्स। सिक्सटी यानी रूट थ्री, यहाँ से आपकी आ गई एक्स की value h upon root three, ये आ गई h, x equal to h upon root three. Tan thirty लगाओ ये h upon eighty minus x, तो वन अपॉन रूट थ्री होती है इसकी वैल्यू। ये हो जाएगा एट्टी माइनस एक्स और equal to h root three. X की वैल्यू यहाँ से पुट कर लीजिए फर्स्ट इक्वेशन से, x equal to h upon root three, तो यहाँ पे पुट कर लूंगी तो ये हो जाएगा h root three plus h upon root three. आगे सॉल्व करते हैं, यहाँ से एलसीएम ले लेंगे। I hope कि एलसीएम आपको आता है। तो एच रूट, ये रूट थ्री रूट थ्री जब मल्टीप्लाई होंगे तो ये बनेगा three h, root three into root three आपका होता है थ्री, तो ये थ्री एच आ गया, एक एच आपका पहले से है, यहाँ पे रूट थ्री आ गया, एट्टी और ये हो गया फोर एच और ये रूट थ्री, फोर से एट्टी कैंसिल हो जाएगा तो ये ट्वेंटी बच जाएगा, तो एच कितना आ गया आपका ट्वेंटी रूट थ्री। अब जब एच ट्वेंटी रूट थ्री है तो एक्स कितना है, एक्स की वैल्यू है एच अपॉन रूट थ्री, यानी कि ट्वेंटी रूट थ्री अपॉन में रूट थ्री, रूट थ्री से रूट थ्री कैंसिल, एक्स की वैल्यू आ गई ट्वेंटी। तो इस पॉइंट से अगर ये पी पॉइंट है तो पी से यहाँ तक की डिस्टेंस हो गई ट्वेंटी और यहाँ से तक की डिस्टेंस हो गई सिक्सटी। तो आप इस तरह से इस क्वेश्चन को कर सकते हैं। कुछ नहीं करना आपने, वैल्यू सबसे पहले इसमें जो इम्पोर्टेंट होता है हाइट एंड डिस्टेंस में आपका फिगर होता है। अगर आपका फिगर सही बना है तो आप कोई भी क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो। आपको सिर्फ मोस्ट ऑफ द क्वेश्चन जो होंगे आपके टेन थीटा पे ही बेस्ड होंगे। तो आपने यहाँ पे टेन थीटा लगाया, इनकी वैल्यू आपको पता है, पुट करेंगे आप अपने आप आंसर आ जाएगा आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा फ्रस्टम से है। एक बकेट दी है जिसका कि अपर डायमीटर जो है वो ट्वेंटी दिया, रेडियस ट्वेंटी दिया है और नीचे का रेडियस आपका ट्वेल्व दिया है। इसमें वॉल्यूम दिया हुआ है आपका twelve, one, twelve thousand three hundred and eight point eight centimetre cube. Volume का आप फॉर्मूला लगा लेंगे, volume is equal to pi h upon three R one square plus R two square plus R one into R two. R one आपके पास है, are to आपके पास है, आपको एच निकालना है। वॉल्यूम में आप वैल्यू पुट करिए और एच की वैल्यू आपके पास आ जाएगी।
ये एच इक्वल टू ये थ्री से यहाँ मल्टीप्लाई करूँगी, बाकी इसको सॉल्व करा तो एच आपके पास आ जाएगा फिफ्टीन सेंटीमीटर। उसके बाद सरफेस एरिया होगा आपका pi R two square plus pi R one plus R two L. ये फॉर्मूला बेस्ड है, पूरा क्वेश्चन आपका फॉर्मूला बेस्ड है। अगर आपको फॉर्मूला याद है तो आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली। आपने बस फॉर्मूले में वैल्यूज पुट करनी है और आपका आंसर आ जाएगा। एल की वैल्यू यहाँ पर होती है L is equal to under root H square plus R one minus R two whole square. तो ये फ्रस्टम है। जब कोन को हम आधे से काट देते हैं, जैसे कि ये है हमारे पास एक कोन है, इस कोन को मैं यहाँ से काट देती हूँ तो ये कोन ये इस तरह से बकेट टाइप का बनेगा। ये आपका गिलास जैसा होता है, ये ग्लास जैसा बनेगा, ये इस तरीके से। ये इसे हम बोलते हैं फ्रस्टम। तो ये ऊपर, ये नीचे का आपका है, ये ऊपर एक सर्कल और नीचे एक सर्कल। तो आपको बस इसका फॉर्मूला याद होना चाहिए, वैल्यू पुट कीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। लास्ट क्वेश्चन है हमारे पास मीडियन का। हमारे पास मीडियन दिया हुआ है zero to thirty, zero to ten, ten to twenty, ये क्लास इंटरवल है, सिक्सटी टू सेवेंटी, और फ्रीक्वेंसी दी है। आपके पास दो फ्रीक्वेंसी आपके इसकी मिसिंग है, एफ वन और यहाँ पे एफ टू, ये दो फ्रीक्वेंसी मिसिंग है, हमें इनकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है। पहले मैं इसमें निकालूँगी क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी, तो एफ वन दूसरा हो जाएगा फाइव प्लस एफ वन, फिर fourteen plus F one, twenty six, और ये लास्ट में आपके पास आ गई thirty one plus F one plus F two. आपके पास इनकी टोटल वैल्यू दे रखी है फोर्टी, यानी कि एन हमारे पास फोर्टी दे रखा है, मीडियन दे रखा है थर्टी टू पॉइंट फाइव। सबसे पहले मीडियन निकालने के लिए आप यहाँ से क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी निकाली आपने। उसके बाद यहाँ पे देखा है thirty plus F one plus F two कितने के वैल्यू के इक्वल है, फोर्टी। तो थर्टी वन को मैं इस साइड लेके गई तो F one plus F two आपके पास आ गई नाइन, ये नाइन आ गया है। एफ वन आपके पास है, sorry F one plus F two आपके पास है नाइन, एन आपके पास है फोर्टी, एन अपॉन टू आपके पास आएगा ट्वेंटी। तो ये ट्वेंटी कहां पर लाई करेगा, twenty six plus F one में, क्योंकि F one plus F two हमारे पास नाइन है, तो ये आएगा twenty six plus F one में। तो हमारी मीडियन क्लास कौन सी हो गई, थर्टी माइनस वो थर्टी टू फोर्टी वाली, ये हमारी मीडियन क्लास है। तो यहाँ पे लोअर लिमिट हो गई थर्टी, ये हो गई फ्रीक्वेंसी और ये आपका सी एफ है। तो फॉर्मूला हम पुट कर लेंगे, m is equal to lower limit plus n upon two minus C F upon में एफ इंटू एच। तो C F fourteen plus F one जो हमारी फ्रीक्वेंसी है, सी एफ है, आ जाएगी। जो हमारा क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी होती है मीडियन क्लास की, उसकी जो अपर प्रीवियस क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी होती है वो हम सी एफ लेते हैं। सी एफ लिया, इसकी वैल्यू पुट करेंगे तो आपके पास यहाँ से आएगा एफ वन की वैल्यू। तो एफ वन आपके पास थ्री आ गया है। फिर आप इक्वेशन फर्स्ट में यहाँ पर वैल्यू रख लेंगे, F one plus F two is equal to nine. F one आपका थ्री आ गया तो एफ टू आपका आ जाएगा सिक्स। और ये थे हमारे क्वेश्चंस।